नमस्ते, मैं हूँ विशाखा और आज मैं बनाऊँगी गोभी मटर मसाला की रेसिपी। बिना दही, क्रीम, काजू का इस्तेमाल करके हम बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाएँगे। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ना हम एक मध्यम आकार का प्याज, चार मध्यम आकार के टमाटर, तीन हरी मिर्च, एक इंच अदरक, सात से आठ लहसुन की कलियाँ, इन्हें हम रफली चॉप करके मिक्सी ग्राइंडर में एक साथ ही डालेंगे और इसे हम एकदम बारीक पीस लेंगे। देखिए, इस तरह से हमें बारीक पेस्ट बनाकर तैयार करनी है। तो अब इसे हम रखते हैं साइड में। कढ़ाई को मैंने आँच पर रख दिया है। अब इसमें दो बड़े चम्मच तेल और एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। मैं ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करती हूँ तो आप इसमें तेल की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। अब इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा हल्का तड़कने के बाद हमने जो पेस्ट बना के रखी है प्याज और टमाटर की, वो डालेंगे इसमें। दोस्तों, इस सब्ज़ी को बनाने के लिए ना आपको ज़्यादा काम झाम नहीं करना पड़ता है, बस टमाटर प्याज को आपको मिक्सी में बारीक पीस लेना है। अच्छा तो इसे हम अच्छी तरह से भून लेते हैं जब तक कि इसमें से जो कच्चापन है वो नहीं जाता है और ये भून कर इसमें से तेल है वो अलग नहीं होता है, तब तक हमें मीडियम या धीमी आंच पर रखकर इसे भून लेना है। इसे भूनते वक्त इसके छींटे हैं वो बाहर आते हैं, सो आपको इसे केयरफुली भून लेना है। तो इसके ऊपर हम ढक्कन लगाकर थोड़ी देर तक पकाएँगे। थोड़ी देर के बाद ढक्कन को निकाल लेते हैं। देखिए, यहाँ पर हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से भून चुकी है। तो अब इसमें जाएँगे सूखे मसाले। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। अब इन मसालों को हमें अच्छे से पकाना है ग्रेवी में। कुछ मिनट तक भून लेने के बाद अब इसमें हम सब्जियाँ डालेंगे। तो सबसे पहले हम गोभी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम गोभी लिया है, जिसे मध्यम आकार में कट करके लिया है, तो वो डालेंगे सबसे पहले। इसे हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से ताकि मसाला है वो अच्छी तरह से अंदर तक जाए। क्योंकि मैंने इसे बड़े पीसेस में कट करके लिया है तो इसे पकने के लिए टाइम लगेगा। सो पहले इसे हम पकाएँगे तो इसके ऊपर ढक्कन रखकर कुछ पाँच से सात मिनट्स के लिए पकने देंगे। थोड़ी देर के बाद ढक्कन को निकाल लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे ताज़े हरे मटर। 200 ग्राम मटर लिया है मैंने। तो चाहे तो आप इसमें फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और कुछ चार से पाँच मिनट के लिए भुनेंगे। अब इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच किचन किंग मसाला पाउडर, स्वादानुसार नमक डालेंगे और अच्छे से मिलाएँगे।
ज़रूरत के अनुसार इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास और थोड़ा ज़्यादा पानी डाला है। वैसे आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो पानी की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। अच्छे से स्टर करेंगे और तेज़ आंच पर रख कर इसमें एक उबाल आने देंगे। जब इसमें उबाल आएगा तो गैस की फ्लेम को हम धीमी करेंगे और इसके ऊपर ढक्कन रख कर हमें सब्ज़ी को पकने देना है कुछ 10 से 15 मिनट्स के लिए। अब चेक करते हैं तो ढक्कन को निकाल लेंगे। बस आखिर में ना हम ताज़े धने के पत्ते और थोड़ा सा ही नींबू का रस डालेंगे इसमें और इसे मिक्स करेंगे। लीजिए यहाँ पर हमारी स्पाइसी और चटपटी सी गोभी मटर मसाला रेडी है। I hope आपको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर रेस्टोरेंट स्टाइल की रेसिपीज़ चाहते हैं तो चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।